ज्वाइंट है, यानी इन दोनों में उस पर्सन के सिग्नेचर लेना भी बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड यहाँ पे अब नीचे तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। फ्रेंड आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपने Axis bank account में मेल आईडी कैसे आप अपडेट कर सकते हो, कैसे आप चेंज कर सकते हो, या फिर कह सकते हो फ्रेंड कि आपकी मेल आईडी वहाँ पे बंद हो गई है, कोई इशू हो गया है, कोई टेक्निकल ग्लिच आ जाता है उस पर्टिकुलर मेल आईडी में। तो आज की वीडियो में फ्रेंड मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे बहुत सिंपल एवं बहुत आसान तरीके से अपनी मेल आईडी अपने बैंक अकाउंट में रजिस्टर कर सकते हो, जिससे कि आपके ट्रांजैक्शंस डिटेल, आपके ट्रांजैक्शन अलर्ट्स या फिर मैसेजेस जितने भी होते हैं मेल आईडी के जरिए भी आप तक पहुंच सकें। तो फ्रेंड आज की वीडियो में आपको बताऊंगा, कंप्लीट गाइड करूंगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे ये भी बताऊंगा। बस वीडियो आपको शुरू से लेकर एंड तक पूरी देखना है, क्योंकि जब आप वीडियो कंप्लीट देखोगे तभी जाके आपकी समझ में आएगा कि इसका कंप्लीट प्रोसेस क्या है। तो फ्रेंड वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मेरे हाथ में एक फॉर्म है जिसको हम बोलते हैं कस्टमर रिक्वेस्ट फॉर्म। इस फॉर्म को हम फिल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे अप्लाई करना है। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मेरे हाथ में एक फॉर्म है, कस्टमर रिक्वेस्ट फॉर्म। इस फॉर्म का इस्तेमाल करके आप कैसे अपने बैंक अकाउंट में मेल आईडी को अपडेट करा सकते हो, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। सपोर्ट कर लो यार, आप लोग चुपके से वीडियो देख लेते हो किंतु चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। सब्सक्राइब कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। यहाँ ऊपर की ओर आपको दिख रहा होगा क्या, कस्टमर इन्फॉर्मेशन, यानी कह सकते हो कि सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ब्रांच नेम फिल करना है फ्रेंड। ब्रांच नेम जहाँ पे आपका खाता खुला हुआ है उस पर्टिकुलर ब्रांच का नेम क्या है यहाँ पे आपको फिल कर देना है। उसके बाद आता है सोल आईडी, यानी सोल आईडी मतलब होता है आपकी ब्रांच आईडी। ब्रांच आईडी आपकी पासबुक में मेंशन की गई होगी, अगर वहाँ पे नहीं है, अगर मेंशन नहीं की गई है फ्रेंड तो आपको इसको खाली छोड़ देना है, अगर मेंशन की गई है तो आपको फिल कर देना है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके जस्ट बगल में आता है क्या, एस आर नंबर। अब बहुत से लोग इसको सीरियल नंबर समझ लेते हैं, भाई सीरियल नंबर नहीं है, सर्विस रिक्वेस्ट नंबर है। यानी कह सकते हो कि अगर आपने ऑनलाइन तरीके से कभी अप्लाई किया हुआ था कोई भी करेक्शन के लिए अपने बैंक अकाउंट में, तो फ्रेंड यहाँ पे आपको एक सर्विस रिक्वेस्ट नंबर मिलता है, उस नंबर को आपको यहाँ पे क्या करना है, प्रॉपर वे में अप्लाई कर देना है। उसके जस्ट नीचे आता है क्या, कस्टमर आईडी। अगर आप Axis bank के उपभोक्ता हो फ्रेंड तो आपके पास कस्टमर आईडी जरूर होगी, यहाँ पे आपको फिल कर देना है कस्टमर आईडी। यहाँ पे कस्टमर नेम, आपका जो नेम है, आपकी जो पासबुक में नेम पड़ा हुआ है, सिंपल है, मैं वो नेम आपको फिल करना है। फ्रेंड स्लॉट में कैसे फिल करना है, सारा का सारा कैपिटल लेटर में फिल करना होता है, वो आप लोग जानते ही होंगे, इसलिए आपको यहाँ पे गलती नहीं करनी है। उसके जस्ट आते हैं अपनी अब प्रॉब्लम पर। देखिए यहाँ पे आपका नेम अपडेशन अगर आप कराना चाहते हो, यानी कह सकते हो एक से लेके सात तक अगर आप कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्विस को अपडेट कराना चाहते हो तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अगर नहीं करना चाहते हो तो फ्रेंड कोई दिक्कत नहीं, आपको ये पोर्शन खाली छोड़ देना, मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ। उसके बाद फ्रेंड आते हैं अपनी प्रॉब्लम पर। भाई प्रॉब्लम हमारी क्या है, सीधी सी बात है, प्रॉब्लम हमारी क्या है भाई, Axis bank की मेल आईडी। तो फ्रेंड आप मेल आईडी यहाँ पे देख लेंगे कहाँ है, बारहवें नंबर पर।
यानी मेल आईडी फ्रेंड आपको अपडेट करानी है तो मेल आईडी आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। जो भी आपकी मेल आईडी है वो आपको फिल कर देनी है। अब ऐसा ना हो कि मेल आईडी भी आप कैपिटल में लिख दो, भाई मेल आईडी कैपिटल में नहीं लिखना है मेरे दोस्त। अगर मेल आईडी आपकी स्मॉल में है तो स्मॉल में लिखिए और कैपिटल में तो कैपिटल में लिखिए, क्योंकि यहाँ पे यही फंडा एक ऐसा होता है कि अधिकतर जो मेल आईडी के जो लेटर्स होते हैं वो कभी-कभी स्मॉल में भी हो जाते हैं और कभी-कभी कैपिटल में हो जाते हैं। तो इसलिए फ्रेंड आपको बिल्कुल रियल में लिखना है, चाहे वो आपके जैसे भी हो, मतलब ओरिजिनल तरीके से जैसी आपकी मेल आईडी में अगर कैपिटल है तो कैपिटल में लिखिए, स्मॉल में तो स्मॉल में लिखिए, आपको यहाँ पर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। एग्जैक्ट मेल आईडी फिल करने के बाद फ्रेंड आपको नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन कर लेना है, यानी इसी फॉर्म में अगर आप अपना एड्रेस चेंज करना चाहते हो तो एड्रेस भी आपको यहाँ पे फिल कर देना है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नीचे आता है आपका डेट, यानी जिस दिन ये फॉर्म जो है आप अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो तो वहाँ की डेट आपको यहाँ पे फिल कर देनी है प्रॉपर वे में। प्लेस यानी एड्रेस, आपका एड्रेस पर्टिकुलर जहाँ से आपका अकाउंट जो है खुला हुआ है, आपका पासबुक में जो आपका एड्रेस पड़ा हुआ है वो सिंपली आपको यहाँ पे फिल कर देना है। यहाँ पे आप सिग्नेचर देखिए, अगर आपका खाता जो है केवल केवल इंडिविजुअल है यानी कि ज्वाइंट नहीं है फ्रेंड, तो आपको केवल दो पोर्शन में आपके सिग्नेचर करने हैं और बगल वाले पोर्शन आपको खाली छोड़ देने हैं। अगर आपका खाता ज्वाइंट है तो सिंपल है में आपको अपने सिग्नेचर करने हैं और वहाँ पर उस पर्सन के सिग्नेचर लेना बहुत ज़रूरी है जिसके साथ आपका खाता ज्वाइंट है, यानी इन दोनों में उस पर्सन के सिग्नेचर लेना भी बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड यहाँ पे अब नीचे को आते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ क्या, फॉर ऑफिस यूज ओनली, यानी कह सकते हैं कि ये केवल और केवल ऑफिस पर्पज से है तो इसलिए आपको इसको खाली छोड़ देना है। लेकिन हाँ, एक्नॉलेजमेंट टू कस्टमर नीचे को आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, यहाँ पे आपको आपका नाम फिल कर देना है फ्रेंड, कस्टमर आईडी आपको फिल कर देनी है, डेट ऑफ रिक्वेस्ट यानी जिस दिन ये फॉर्म जो है आप अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो उस दिन की डेट आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। Name of the branch official, branch का नेम आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और यहाँ पे लिखा हुआ क्या, ब्रांच ऑफिशियल सिग्नेचर, यानी जो आपके सिग्नेचर अकाउंट में लगे हुए हैं वही सिग्नेचर फ्रेंड आपको यहाँ पे करने हैं। प्रॉपर वे में आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए आते हैं दूसरे पृष्ठ पर। तो फ्रेंड दूसरे पेज पर आप जैसे ही आओगे तो यहाँ पे लिखा हुआ क्या, ब्रांच नेम, सेम प्रोसेस जैसे कि आप पहले पर फिल किए थे वैसे ही आपको यहाँ पे फिल कर देना है। सोल आईडी मतलब है कि आपकी ब्रांच आईडी सिंपल में आपको फिल कर देनी है। सर्विस रिक्वेस्ट नंबर अगर आपके पास है तो फिल कर दीजिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। हाँ, लेकिन अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पार्ट आता है अकाउंट नंबर। अगर आपकी पासबुक में आपके पास होगी फ्रेंड, यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर मेंशन होगा हंड्रेड परसेंट, आपको आपके अकाउंट नंबर को यहाँ पे फिल कर देना है जो कि आपकी पासबुक में दिया गया होगा। उसके जस्ट नीचे आता है क्या, बैंकिंग रिक्वेस्ट। फ्रेंड इतनी सारी रिक्वेस्ट हैं, बैंकिंग रिक्वेस्ट हैं, अगर आप कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्विस को इनेबल करना चाहते हो इस फॉर्म के जरिए तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो जो भी आप सर्विस को इनेबल कराना चाहते हो। अगर नहीं कराना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको खाली छोड़ दीजिए। अब आते हैं नीचे की ओर, टर्म एंड कंडीशंस। भाई आप सीधी सी बात है, इसको एक्सेप्ट करिए। यहाँ पे लिखा हुआ क्या डेट, आप डेट फिल करिए, उसी दिन की डेट फिल करिए जिस दिन ये फॉर्म जो है आप अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। उसके जस्ट बगल में आता है क्या, प्लेस, आपको आपका एड्रेस फिल कर देना है और यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है। वही सेम प्रोसेस जैसा कि मैं आपको पहले वाले पेज पर बताया था। यहाँ पे इंडिविजुअल है तो आपको यहाँ पे सिग्नेचर कर देनी है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपका ज्वाइंट है फ्रेंड तो आपको यहाँ पे उस पर्सन के भी सिग्नेचर लेना बहुत जरूरी है जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है। अब आते हैं नीचे की ओर, फॉर ऑफिस यूज ओनली खाली छोड़ देना है। नीचे की ओर आता है एक्नॉलेजमेंट टू कस्टमर, यानी कह सकते हो ग्राहक की स्वीकृति। यहाँ पे आपको आपका नाम लिख देना है, कस्टमर नेम आपको लिख देना है, कस्टमर आईडी आपको यहाँ पे लिख देनी है, डेट ऑफ रिक्वेस्ट यानी कि आप किस दिन ये फॉर्म जो है अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करोगे, जिस दिन करोगे फ्रेंड उसी दिन की डेट आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। Name of the branch official, यानी ब्रांच का नेम ऑफिशियली आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो फ्रेंड इस तरीके से आपका ये फॉर्म जो है पूरी तरीके से फिल हो चुका है। चलिए अब बात कर लेते हैं हम लोग डॉक्यूमेंट की। डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे फ्रेंड? डॉक्यूमेंट कुछ नहीं लगेगा, आपको आपके पासबुक की फोटोकॉपी लगा के देनी है, एक आधार कार्ड की भी दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सिंपली आपको इसमें फिल कर देना है। फिल करके आपको यहाँ पे दोनों डॉक्यूमेंट्स पे भी साइन कर लेने हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको साइन करने के बाद यहाँ पे ये फॉर्म जो है आपको आपके एम्प्लॉय को दे देनी है और कह देनी है सर कि मेरी मेल आईडी को आप क्या करिए अपडेट कर दीजिए। तो फ्रेंड वो आपकी मेल आईडी जो है 24 घंटे के अंदर अपडेट हो जाएगी। तो फ्रेंड मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.